अखिल ग्राम हृदय रोग मुक्त अभियान के तहत माधवबाग कोंढाली में काटोल तहसील में ग्रामीण रोगी सेवा के लिए आधुनिक टू डी की इको मशीन सुविधा का शुभारंभ किया गया है।
कोंढाली स्थित माधवबाग अस्पताल भारत में एक गैर सर्जिकल आयुर्वेदिक अस्पताल है। बिना किसी ऑपरेशन के सिर्फ छह दिनों में इस अस्पताल में हृदय संबंधी बीमारियों से पीड़ित मरीजों का इलाज किया जाता है। अस्पताल उन रोगियों के लिए एक जीवन रेखा बन गया है जिन्हें डॉक्टर द्वारा एंजियोप्लास्टी और बाईपास सर्जरी से गुजरने की सलाह दी गई है। अस्पताल में आईपीडी, ओपीडी, 24 घंटे चिकित्सा सुविधाएं, physiotherapy, cardiac exercise room, path lab, cardiac ambulance, panchakarma room, ICU आदि सेवाएं उपलब्ध है। ऐसी भी सुविधाओं की तरह टू डी ईसीओ प्लस जी हृदय रोग से संबंधित है। एल इस तरह के अत्याधुनिक निरीक्षण को उपलब्ध कराया गया है। जीएलएस यह एक ऐसा स्कोर है जिसके माध्यम से हम हृदय की मांसपेशियों को रक्त की आपूर्ति को आसानी से जान सकते हैं। ऐसी जांच अब माधवबाग के कोंढाली अस्पताल में शुरू की गई है। शुभारंभ समारोह रविवार 20 दिसंबर को शाम 5 बजे माधवबाग कोंढाली अस्पताल में किया गया। डॉक्टर अशोक जायसवाल, संयुक्त सचिव, NIMA association central branch Delhi, doctor Nana Pojange, उपाध्यक्ष, Maharashtra NIMA national integrated medical association, doctor Pradeep Patil, Maharashtra NIMA national integrated medical association शाखा हिंगना। कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्टर बीपी तिवारी, अध्यक्ष Maharashtra NIMA national integrated medical association, Kondhali शाखा प्रमुख उपस्थित डॉक्टर अश्विन सुले, अध्यक्ष Wadi Ayushi medical association Wadi, doctor R S Pathan, कोषाध्यक्ष महाराष्ट्र एनआईएमए राष्ट्रीय एकीकृत चिकित्सा संघ शाखा कुंडली, डॉक्टर जयंत बापट, सचिव Maharashtra NIMA national integrated medical association branch Kondhali, doctor Sanjay Dhokane, अध्यक्ष महाराष्ट्र उपस्थित थे।
बेसिकली ज्यावेळी आपण अ, कुठल्याही पेशंटला हृदयरोगाचा त्रास झाला आहे, जसं की हार्ट अटॅक, हार्ट अटॅक झाल्यावर अत्यंत घाईची स्थिती निर्माण होते, धावत पळत आय सी यूत जायला लागतं. परंतु ही स्थिती येण्याच्या आधीच जर आपल्याला या हृदयरोगाची माहिती मिळाली तर निश्चितच आपल्याला भविष्यातले हार्ट अटॅकसारखे गंभीर धोके टाळता येऊ शकतात. ग्रामीण भागातल्या जनतेसाठी एक अत्याधुनिक प्रकारचं टू डी इकोचं मशीन आपण इथे इन्स्टॉल करत आहोत, ज्या मशीनच्या माध्यमातून आपल्याला हृदयाच्या मांसपेशींचा रक्तपुरवठा आणि हृदयाच्या मांसपेशींची कार्यक्षमता या दोन्ही गोष्टी कोणत्याही ऑपरेशनशिवाय अतिशय सोप्या पद्धतीने समजू शकतात. मला वाटतं की ह्या मशीनमुळे हृदयरोगांचा जो आजार आहे तो योग्य वेळी डिटेक्ट व्हायला या ठिकाणी मदत होऊ शकते आणि त्याच्याच परिणामी भविष्यातले हार्ट अटॅक आणि त्यातून उद्भवणारे मृत्यूचे धोके आपल्याला टाळता येऊ शकतात. अ, माधवबागची ही संकल्पना अशी आहे की आपल्याला नैसर्गिक पद्धतीने आपल्या हृदयरोगावरती विजय मिळवायचा आहे. आता हृदयरोगावरती विजय मिळवायचा आहे म्हणजे नक्की काय, तर आपल्या हृदयाच्या रक्तवाहिन्यांमध्ये जमलेले ब्लॉकेजेस जे आहेत ते ब्लॉकेजेस आपल्याला तिकडून काढायचा प्रयत्न करायचा आहे आणि त्यासाठी आपल्याला जीवनशैलीमधले बदलाव, आपल्याला आहारातल्या योजना, व्यायामाच्या योजना, पंचकर्म चिकित्सा या सगळ्यांचा एकत्रित वापर करायचा आहे. माधवबाग कोंढाली हॉस्पिटल एक अतिशय सुंदर हॉस्पिटल असं आहे की ज्या ठिकाणी आल्यानंतर पेशंटला हे कळतं की त्याच्या हृदयरोगावरती त्याला सात ते आठ दिवसामध्येच पूर्णपणे विजय मिळवता येऊ शकतो. दैनंदिन व्यायाम, पंचकर्म चिकित्सा, आहाराचं काटेकोर पालन आणि त्याचबरोबर आधुनिक तपासण्या जसं की टू डी इको आहे, स्ट्रेस टेस्ट आहे, सगळ्या पॅथलॅब इन्व्हेस्टिगेशन्स या सगळ्या गोष्टींचा एकत्रित वापर केल्यामुळे आपल्याला हृदयरोगावरती कोणतंही ऑपरेशन न करता विजय मिळवता येतो. आत्तापर्यंतच्या संशोधनातून माधवबागमध्ये हे सिद्ध झालेलं आहे की ब्लॉकेजेस म्हणजेच हृदयाच्या रक्तवाहिनीमध्ये जमणारे चरबीचे थर हे कुठलंही ऑपरेशन न करता आपल्याला कमी करता येतात आणि या आजारांपासून स्वतःला मुक्त करता येतं. यातच आपल्या देशाचं, आपल्या समाजाचं संरक्षण या पद्धतीने घडू शकतं, कारण आपला आयुर्वेद हा शाश्वत आयुर्वेद आहे. पूर्वापार चालत आलेल्या या सगळ्या चिकित्सा पद्धती आहेत. माधवबागनी या सगळ्या चिकित्सा पद्धतींचं संशोधन करून त्यांना पुनर्प्रस्थापित केलं आहे आणि हे सिद्ध करून दाखवलं आहे की हृदयरोगासारख्या अवघड आजाराशी सुद्धा आयुर्वेदिक पद्धतीने लढून पूर्णपणे मात देत.
अ, मैं बोलूँगी कि टू डी को मतलब ये माधवबाग के लिए एक सोने पे सुहागा है। अभी तक जो हम माधवबाग हॉस्पिटल में यहाँ पर पेशेंट को निरंतर अ, कुछ सुविधाएं देते आए हैं, जहाँ पे हम लोगों ने पेशेंट्स को टू डी को जो है वो तो हमने अभी शुरू किया है, बट इसके पहले भी स्ट्रेस टेस्ट है, ई सी जी है, ये बेसिक टेस्ट हम करते ही थे। और आज हम देख रहे हैं कि इधर जो पूरा काटोल तालुका है, इस पूरे डिस्ट्रिक्ट में ये टेस्ट कहीं पे नहीं होती है और ये इतनी एडवांस लेवल पे टेस्ट है कि आपको पेशेंट का एग्जैक्टली हार्ट का कंडीशन तो पता चलने ही वाला है, आगे होने वाले कोई डैमेज या फिर कोई चीज़ें हैं वो भी हम इसमें देख सकते हैं। तो ओवरऑल मैं बोलूँगी कि लगभग 50 किलोमीटर के एरिया में जो पेशेंट्स हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी सुविधा है ये, जहाँ पर पेशेंट्स अपना टू डी को जो है वो करवा सकते हैं, जिनका रिकवरी यानी चेक, पूरा चेकअप के बाद ट्रीटमेंट हो चुका है और उनको उसमें इम्प्रूवमेंट क्या मिला है ये भी हम इस टू डी ईको टेस्ट के द्वारा देख सकते हैं। तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो पेशेंट्स हैं उन्हें लाभ मिलने वाला है और वो इसका लाभ अवश्य उठाएंगे।
अ, मैं doctor Dinesh Patil, non invasive cardiologist हूँ। सी, ग्यारह साल से मैं माधवबाग ये आयुर्वेदिक थेरेपी करते हैं हृदय रोग के लिए, तो इनके साथ जुड़ा हूँ और इसमें मैंने ये टेक्नोलॉजी जितना हो सके उतना एडवांस सिस्टम जो भी अभी मार्केट में है, अ, जितना भी हम लोग हार्ट कितना इम्प्रूव हो रहा है वो देखने के लिए जो भी सिस्टम लगता है, सॉफ्टवेयर लगता है, मशीन्स लगते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने अ, अभी तक इंट्रोड्यूस की है। और ये सेम संकल्पना हम लोग यहाँ पे कोंढाली में भी लेके आके now we are doing Echo cardiography not basic but advance में हम लोग जेएलएस बोलते हैं तो जेएलएस भी हम लोग यहाँ पे करेंगे और अपने जितने भी हार्ट के पेशेंट है उनका इम्प्रूवमेंट कितना हो रहा है, क्या हो रहा है वो देख के और उनका हार्ट जितना स्ट्रांग हो सके बनाने का कोशिश करेंगे। ये देखो आ, इसके लिए तो आ, जो हमारा लाइफस्टाइल है वही मेन इसके लिए ये है रीज़न है। आ, जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में है वो फास्ट लाइफ जी रहे हैं और जितना हो सके उतना ना वो अर्निंग करने का कोशिश करते हैं, दिन रात कोशिश करते हैं। कॉरपोरेट जो कंपनीज़ है वो भी उनके ऊपर बर्डन वही हिसाब से डालती है और इसमें उनका जो डाइट है, एक्सरसाइज है और जो फैमिली टाइम है वो सब भूल के और अपने जॉब के पीछे लगे रहते हैं। तो ये सब कट डाउन करके थोड़ा थोड़ा टाइम कट डाउन करके अगर half half an hour to forty five minutes अगर ये अपने खुद के शरीर के लिए देंगे ना तो भी आ, उनका हार्ट स्ट्रांग बना के रखने की कोशिश रहेगी।